Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC MTS का 23 अक्टूबर के 2nd shift का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 23 अक्टूबर के 2nd shift के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि 2011 की जनगणना ये जो है कितने नंबर की जो वो जनगणना थी। तो देखिए 2011 की जनगणना की बात कर ले तो ये जो आपका 15वीं जनगणना था। वहीं अगर आज़ादी के बाद अगर आपसे पूछा जाए तो देखिए आज़ादी के बाद ये जो आपका 2011 की जो जनगणना था ना, ये आपका 7वीं जनगणना था। तो 15वीं जनगणना आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर ले 2011 की जनगणना का जो है शुभंकर यानी मैस्कॉट जो है वो क्या रहा था। तो देखिए इस जनगणना का जो शुभंकर है ना, ये आपका प्रज्ञक शिक्षक रहा था। और इसका आदर्श वाक्य आपसे पूछा जाए तो देखिए 2011 की जनगणना का जो आदर्श वाक्य रहा था ना, ये आपका हमारी जनगणना और हमारा भविष्य रहा था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत में पहली जो जनगणना हुआ था ना, ये आपका वर्ष 1872 में जो है ये आपका मेयो के शासनकाल में जो है ये आपका आयोजित किया गया था। इसके अलावा भारत में अगर पहली आधिकारिक जनगणना अगर आपसे पूछा जाए तो देखिए पहली जो आधिकारिक जनगणना है ना, ये आपका वर्ष 1881 में जो है ये आपका रिपन के कार्यकाल में हुआ था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 1951 के बाद सभी जो जनगणनाएं कराई जा रही है ना, ये आपके 1948 की जनगणना अधिनियम के तहत जो है ये कराया जा रहा है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि who among the following is the author of Mahabhashya, यानी निम्नलिखित में से कौन जो है महाभाष्य के लेखक हैं। तो देखिए महाभाष्य जो है ये आपका संस्कृत भाषा में जो है ये आपका पतंजलि के द्वारा जो है वो लिखा गया था। तो पतंजलि आपका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपके पतंजलि थे ना, ये आपके पतंजलि का जो संरक्षण है ये पुष्यमित्र शुंग ने जो वो किया था। इसके अलावा अगर अष्टाध्यायी के बारे में पूछा जाए तो देखिए अष्टाध्यायी जो है ये आपका संस्कृत व्याकरण में ये जो आपका पाणिनि के द्वारा जो है इस ग्रंथ को जो वो लिखा गया है। वहीं अगर कालिदास की बात कर ले तो देखिए कालिदास के द्वारा जो है आपका अभिज्ञान शकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम, इसके अलावा मालविका अग्निमित्रम, रघुवंशम, कुमार संभवन, मेघदूतम और ऋतु संहार, इन सभी रचनाओं का जो आपके पुस्तक है ना, ये आपका कालिदास के द्वारा जो वो लिखा गया है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि कालिदास को जो है ये आपका भारत का शेक्सपियर भी जो वो कहा जाता है और इन्हें आपका भारतीय कवियों का जो है राजकुमार भी जो वो कहा जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बना था कि the house of blue mangoes पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए the house of blues mangoes इस पुस्तक के जो लेखक है ना ये आपके डेविड डेविडर हैं। तो डेविड डेविडर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए एक क्वेश्चन में आप थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा। फर्स्ट शिफ्ट में मैंने थोड़ा सा आ, बच्चे बहुत ज़्यादा शोरगुल कर रहे थे तो माइंड डाइवर्ट हो गया था, जहाँ पर मैंने बताया था कि रजिया सुल्तान का जो शासनकाल है ना ये आपको वहाँ पर मैंने तेरह सौ छत्तीस बताया था, तो आप वहाँ पर थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा। रजिया रजिया का जो आपका शासनकाल रहा था ना ये आपका बारह सौ छत्तीस से लेकर जो है ये आपका बारह सौ चालीस तक रहा था, ना कि तेरह सौ। आप यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था वहाँ पर, तो बारह सौ छत्तीस से लेकर जो है बारह सौ चालीस तक रजिया सुल्तान का जो ये शासनकाल रहा था, तो ये आप थोड़ा सा जो वो करेक्शन कर लीजिएगा, जो कि आपको फर्स्ट शिफ्ट में जो वो देखने को भी मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हमारा था कि which amendment added the word sorry word secular in the preamble of Indian constitution, यानी भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्ष जो शब्द है ना ये किस संशोधन अधिनियम के माध्यम से जो है हमारे प्रस्तावना में जो वो जोड़ा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका सेकुलर जो वर्ड है यानी धर्मनिरपेक्ष जो शब्द है ना ये आपका जो उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, इसके संशोधन के तहत जो है हमारे प्रस्तावना में तीन शब्द जो वो जोड़े गए थे, और वो तीन शब्द कौन कौन से थे? तो पहला आपका जो है सोशलिस्ट यानी समाजवादी, सेकंड आपका सेकुलर यानी धर्मनिरपेक्ष, और थर्ड आपका इंटीग्रिटी यानी अखंडता शब्द जो है यह हमारे प्रस्तावना में जो वो जोड़ा गया था। और ये तीनों ही जो शब्द है ना ये आपके बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से जो वो जोड़े गए थे। तो बयालीसवां संविधान संशोधन आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर आपसे वर्ष पूछ ले तो वर्ष जो है ये आपका उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है ये आपका जोड़ा गया था, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि एकता के साथ अखंडता ये भी जो शब्द है ना ये किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो ये भी आपका बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के माध्यम से जो वो जोड़ा गया था। और बयालीसवें संविधान संशोधन को ही जो है ये आपका लघु संविधान के नाम से भी जो वो जाना जाता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से ही जो है हमारे संविधान में दस मौलिक कर्तव्यों को भी जो है वो जोड़ा गया था। और जब बयालीसवां संविधान संशोधन हो रहा था उस समय भारत के जो प्रधानमंत्री थी ना वो इंदिरा गांधी थी। और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य के बारे में पूछा जाए तो ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका दो हज़ार दो में हुआ था, इसके माध्यम से ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। और मौलिक कर्तव्य को जो है ये किस आ, आ, किसके सिफारिश पर जो वो जोड़ा गया था? तो देखिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जो है हमारे संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य का सुझाव जो है वो दिया गया था। और दो जो मौलिक कर्तव्य थे ना ये आपके इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा जो है इसे इम्प्लीमेंट जो है वो किया गया था।
और मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपका किस देश के संविधान से लिया गया, तो इसे आपका रूस देश के संविधान से जो वो लिया गया है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रार्थना समाज की जो स्थापना है ना ये किसने की थी, तो देखिए प्रार्थना समाज की जो स्थापना है ना ये आपका 31 मार्च अठारह सौ सड़सठ को जो है बम्बई में आत्माराम पांडुरंग के द्वारा जो वो किया गया था। तो आत्माराम पांडुरंग आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए प्रार्थना समाज का जो मुख्य उद्देश्य था ना वो लोगों को केवल एक भगवान में विश्वास कराना और केवल एक ही भगवान की पूजा करना इस समाज का जो वो मुख्य उद्देश्य था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कृष्णदेव राय के शासनकाल में कौन सा विदेशी यात्री जो है ये भारत आया था। तो देखिए कृष्णदेव राय के शासनकाल में एक तो आपका डोमिंगो पेस जो है ये आपका विदेशी यात्री जो वो भारत आया था। और ये जो आपका डोमिंगो पेस था ना, एक आपका जो है ये आपका पुर्तगाली यात्री था और इसने 1520 या फिर 1522 ईस्वी के बीच जो है विजयनगर साम्राज्य का जो वो दौरा किया था। और इसने जो है विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी के बारे में जो है आपका विस्तृत जानकारी भी दिया था। और इसने जो है राजा कृष्णदेव राय का भी जो है ये वर्णन जो वो किया था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि कृष्णदेव राय के शासनकाल में ही जो है ये आपका डुआर्ट बारबोसा भी जो है ये आपका विदेशी यात्री भारत आया था, जो कि आपका एक पुर्तगाली यात्री ही था। और ये जो आपका कहाँ पर आया था, तो ये आपका विजयनगर आया था। और ये आपका पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क का जो है ये आपका दुभाषिया था। तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन में आपका दिया गया होगा, या तो आपका डोमिंगो पेस दिया गया होगा या फिर आपका डुआर्ट बारबोसा जो है वो दिया गया होगा। तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ग्लाइकेमिक्स सॉरी ग्लाइकेमिक इंडेक्स सत्तर से एक सौ के बीच जो है ये आपका क्या बोला जाता है। तो देखिए ग्लाइकोसेमिक इंडेक्स की बात कर ले तो ये जो आपका कार्बोहाइड्रेट युक्त पदार्थ को जो है इस आधार पर रैंक करने का जो है एक तरीका है कि वे कितने धीमी गति से या फिर जल्दी जो है ये आपके पचते हैं और समय की अवधि में रक्त शर्करा के स्तर को जो वो बढ़ाते हैं। और देखिए मैं आपको बता दूं कि ग्लाइकोसेमिक इंडेक्स को जो है ये आपका तीन भागों में जो वो बांटा गया और वो तीन प्रकार कौन कौन से हैं। तो पहला आपका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स आता है, यानी जब भोजन का जो आपका जीआई जो है ना 100 से 70 के बीच होता है तो उसे जो आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला भोजन जो है वो माना जाता है। और वे जो आपके खा, जो खाद्य पदार्थ होते हैं ना इसमें आपके शुगर लेवल को जो है ये आपका बढ़ाता है, इसलिए इन्हें मधुमेह के रोग रोगी के लिए जो है वो अच्छा जो वो नहीं माना जाता है। इसके अलावा दूसरा जो आपका प्रकार होता है ये आपका मॉडरेट ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। जब भोजन का जीआई जो है ना ये आपका 69 से लेकर 56 के बीच होता है तो इसे आपका मध्यम ग्लाइसेमिक इंडेक्स फूड जो है वो माना जाता है। इसके अलावा तीसरा जो होता है ना वो आपका लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है और जब भोजन का जीआई 55 से 0 के बीच होता है तो इसे जो आपका कम ग्लाइसो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला भोजन जो है वो आपका माना जाता है। तो आपसे 100 और 70 के बीच वाला पूछा गया था, तो इसे आपका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो वो माना जाता है, यानी आपका जो है ये बैड क्वालिटी का जो वो माना जाता है। तो हाई ग्लाइस ग्लाइसेमिक इंडेक्स आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि तुंगभद्रा नदी ये जो है किसकी ट्रिब्यूटरी नदी यानी सहायक नदी है। तो देखिए तुंगभद्रा नदी की बात कर ले तो ये जो आपका कृष्णा नदी की जो है ये सहायक नदी है, तो कृष्णा नदी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका ऐतिहासिक शहर हम्पी है ना, ये आपका तुंगभद्रा नदी के तट पर ही स्थित है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा कृष्णा नदी के अन्य अगर ट्रिब्यूटरी नदी की बात कर ले तो देखिए भीमा, इसके अलावा तुंगभद्रा, कोयना, वेना, पंचगंगा, घाट प्रभा, दूधगंगा, डिंडी और पेदावागु और मूसी, ये सभी जो नदियां हैं ना ये आपके कृष्णा नदी के जो है प्रमुख सहायक नदियां हैं। और कृष्णा नदी जो है ये आपका किस किस राज्य से होकर बहती है, तो ये आपका महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश राज्यों से होकर जो है ये आपका बहता है। और कृष्णा नदी की लंबाई अगर एग्जाम में पूछा जाए तो देखिए इस नदी की जो लंबाई है ना ये आपका 1400 किलोमीटर है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि who is the minister of ports shipping and waterways in 2024, यानी साल 2024 में बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग मंत्री जो है ये कौन है। तो देखिए साल 2024 में बंदरगाह, जहाज रानी और जलमार्ग जो मंत्री है ना ये आपके सर्बानंद सोनोवाल हैं, तो सर्बानंद सोनोवाल आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारतीय फुटबॉल टीम ने किस वर्ष के एशियाई गेम्स में जो है फाइनल मैच में दक्षिण कोरिया को हराकर जो है ये गोल्ड मेडल यानी स्वर्ण पदक जो वो जीता था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ बासठ का जो आपका एशियन गेम्स हुआ था ना, जो कि आपका जकार्ता में आयोजित किया गया था, और इसमें फाइनल मैच में भारत ने जो है दक्षिण कोरिया को दो एक से हराकर जो है भारतीय फुटबॉल टीम ने जो है गोल्ड मेडल जो वो जीता था फुटबॉल में। तो आपका जो है वर्ष पूछा गया था तो उन्नीस सौ बासठ आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर एग्जाम में पूछा जाए कि भारतीय फुटबॉल टीम ने जो है एशियाई खेल में पहला जो गोल्ड मेडल है ना ये किस वर्ष में जीता था, तो देखिए पहला जो गोल्ड मेडल है ना एशियन गेम्स में भारतीय फुटबॉल टीम के द्वारा जो आपका पहला ही संस्करण हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में, जो कि आपका दिल्ली में आयोजित किया गया था। और इसी उन्नीस सौ इक्यावन में जो है भारत ने ईरान को एक जीरो से हराकर जो है पहला स्वर्ण पदक जो है फुटबॉल का जो है वो जीता था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। वहीं अगर बात कर ले एशियाई खेलों में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक ये जो है किसने जीता था, अगर ये पूछ लिया जाए तो देखिए एशियाई खेलों में भारत का जो पहला स्वर्ण पदक है ना ये आपके तैराक सचिन नाग ने जो है उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में जो वो जीता था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हमारा था कि इनमें से कौन सी जो आपके रबी की फसल है, तो देखिए रबी की फसल की बात कर लें तो गेहूं, जौ, चना, मटर, मसूर, सरसों, इसके अलावा तारा मीरा, आलू, ये सभी जो फसलें हैं ना ये आपके रबी फसल की उदाहरण है। तो ऑप्शन में जो आपका गेहूं यानी वीट जो है वो दिया गया था, तो गेहूं आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर रबी की फसल की बात कर ले तो देखिए रबी की जो फसल होती है ना ये आपका अक्टूबर से दिसंबर के महीने में जो इसे बोया जाता है और अप्रैल से जून के महीनों में जो है इसे काट लिया जाता है। तो ये तो हो गया आपका रबी की फसल के बारे में। अगर खरीफ की फसल की बात कर ले तो देखिए खरीफ की फसल में आपके कौन कौन आ जाते हैं, तो देखिए धान यानी राइस, मक्का, ज्वार, बाजरा, तुअर जिसे अरहर भी कहा जाता है। इसके अलावा मूंग, उड़द, कपास, जूट, मूंगफली और सोयाबीन, ये सभी जो है ना ये आपके खरीफ की फसलें हैं। और खरीफ की जो फसल है ना ये आपका जून जुलाई के महीने में जो इसे बोया जाता है और सितंबर और अक्टूबर महीने के बीच में जो है इसे काट लिया जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हरिहरन, जिन्हें 2004 में भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ये जो आपके किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए हरिहरन की बात कर ले तो ये जो आपके भारतीय पार्श्व गायक और एक आपका गजल गायक हैं और इन्हें भारत सरकार के द्वारा 2004 में जो है इन्हें पद्मश्री अवार्ड से भी जो है वो सम्मानित किया गया था। तो पार्श्व गायक और गजल गायक आपका करेक्ट आंसर होगा, या फिर संगीतकार भी दिया गया होगा तो संगीतकार भी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से किसने उन्नीस में मद्रास, जो कि अब आपका चेन्नई हो गया है, इसमें कुचिपुड़ी कला अकादमी की स्थापना जो वो की थी। तो देखिए उन्नीस में चेन्नई में जो कुचिपुड़ी कला अकादमी की जो स्थापना है ना ये वेमपति चिन्ना सत्यम के द्वारा जो वो किया गया था। तो वेमपति चिन्ना सत्यम आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए वेमपति चिन्ना सत्यम जो है ये आपके कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य से ही संबंधित है और इन्हें जो है आपका कुचिपुड़ी की बात कर ले तो ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। और वेमपति चिन्ना सत्यम को जो है ये आपका उन्नीस में इन्हें पद्म भूषण अवार्ड से भी जो वो सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि राज्यपाल को पद ग्रहण करने के समय किसके द्वारा जो है वो शपथ जो वो दिलाई जाती है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारतीय भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनसठ के मुताबिक जो है राज्यपाल को शपथ जो है ना वो उस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो है इन्हें जो वो शपथ दिलाते हैं। तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश आपका करेक्ट आंसर होगा। देखिए जब राज्य के उच्च न्यायालय जब मुख्य न्यायाधीश जो अनुपस्थित रहते हैं ना तो उस टाइम फिर जो है मुख्य न्यायाधीश अगर अनुपस्थित हो तो उस न्यायालय के सबसे जो वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं ना तो फिर वो जो है राज्यपाल को जो वो शपथ दिलाते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनता है कि जब मुख्य न्यायाधीश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जब अनुपस्थित रहते हैं तो फिर राज्यपाल को जो शपथ है ये कौन दिलाते हैं, तो उस न्यायालय के सबसे जो वरिष्ठ न्यायाधीश होते हैं ना वही जो है वो शपथ दिलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि बैडमिंटन में नेट की ऊंचाई जो है वो पूछी गई थी। तो देखिए बैडमिंटन में नेट की जो ऊंचाई है ना ये आपका किनारे पर ये आपका 1.55 मीटर का होता है, यानी अगर फुट में बात करें तो ये आपका 5 फुट 1 इंच का होता है। वहीं अगर बीच में बात कर ले तो देखिए बैडमिंटन में बीच में जो नेट की ऊंचाई है ना ये आपका 1.52 फोर मीटर यानी पाँच फुट होती है। तो ऑप्शन में आई थिंक आपका पाँच फुट दिया गया था, तो पाँच फुट आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई अगर आपसे पूछा जाए तो देखिए बैडमिंटन कोर्ट की जो लंबाई है ना ये आपका 13.41 मीटर यानी 44 फुट होती है। वहीं अगर सिंगल्स में कोर्ट की चौड़ाई अगर आपसे पूछा जाए तो देखिए सिंगल्स में कोर्ट की जो चौड़ाई है ना ये आपका 5.18 मीटर यानी 17 फुट होता है। और डबल्स में जो आपका कोर्ट की चौड़ाई है ना ये आपका 6.1 मीटर यानी 20 फुट होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि Aristotle classified organism on basic of their, यानी आपके अरस्तु ने जो है जीवों को उनके किसके आधार पर जो है वो वर्गीकृत किया था। तो देखिए अरस्तु की बात कर ले तो इन्होंने जो है जीवों को उनके निवास स्थान यानी हैबिटेट के आधार पर जो है उन्हें तीन श्रेणियों में जो वो विभाजित किया था। और वो तीन श्रेणी कौन कौन से थे, तो पहला आपका जो है टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल यानी आपका जो है पहला जो था ये आपका क्या था, तो ये आपका स्थलीय था। सेकंड आपका एक्वेटिक यानी जलीय था। और तीसरा जो था ये आपका एरियल ऑर्गेनिज्म यानी जो है आपका वैविध जीव था। तो ये तीन श्रेणियों में जो है अरस्तु के द्वारा निवास स्थान के आधार पर जो है ये आपका विभाजित किया गया था। और देखिए ये जो आपके स्थलीय थे ना यानी जो टेरेस्ट्रियल थे ये आपके कहाँ पे रहते थे, तो ये आपके भूमि पर रहते थे। जो जलीय होते थे ये आपके जल में रहते थे। और वायवीय जो होते थे ना ये आपके वायु पर जो है वो रहते थे। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि अलारिपू भारत के निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य का जो है एक रूप है। तो देखिए अलारिपू की बात कर ले तो ये जो आपका भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य का जो है एक रूप है, तो भरतनाट्यम आपका करेक्ट आंसर होगा। और अलारिपू शब्द का अर्थ अगर एग्जाम में पूछा जाए तो ये आपका एक फूल वाली कली होता है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 2023 में कौन जो है जर्मनी के चांसलर जो है ये भारत आए थे। तो देखिए 2023 में जो आपका जी ट्वेंटी का सम्मेलन हुआ था ना उसमें जर्मनी के जो चांसलर है ना ये आपके ओलाफ स्कोल्ज आए थे, तो ओलाफ स्कोल्ज आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 1905 में रक्षाबंधन शब्द का इस्तेमाल किया गया था और उस समय कौन सा विभाजन जो है वो हो रहा था। तो देखिए वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन के खिलाफ रविन्द्रनाथ टैगोर ने जो है रक्षाबंधन को एकता और प्रतिरोध का प्रतीक जो है वो बनाया था। और तो आपका कौन सा उस समय आपका जो विभाजन हो रहा था, तो बंगाल विभाजन आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बंगाल विभाजन की घोषणा ये जो है कब किया गया था, तो ये आपका उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को जो है ये आपके भारत के वासराय कर्जन के द्वारा जो है इसकी घोषणा जो वो किया गया था। और बंगाल विभाजन जो है ये आपका 16 अक्टूबर 1905 को जो है ये आपका प्रभावी हुआ था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो आपका स्वदेशी आंदोलन हुआ था ना ये बंगाल विभाजन के विरोध में ही जो है ये आपका जो है वो शुरू किया गया था। इसके अलावा अगर एग्जाम में पूछा जाए कि बंगाल का विभाजन को निरस्त जो ये कब कर दिया गया था, तो देखिए 1911 में आपके हार्डिंग के द्वारा जो द्वितीय के द्वारा जो है बंगाल विभाजन जो है वो निरस्त कर दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में जो है आपके भारत के चार पड़ोसी देशों का नाम दिया गया था। और कौन कौन सा देश का नाम दिया गया था मैं बता दूं तो पाकिस्तान, श्रीलंका और नेपाल और बांग्लादेश का जो वो नाम दिया गया था। और इसमें पूछा गया था कि कौन जो है हैप्पीनेस इंडेक्स में 2023 में जो है इनमें से सबसे अच्छा जो है वो स्थान रहा था। तो देखिए हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में अगर बात कर ले तो पाकिस्तान का जो स्थान है ये आपका 108वां स्थान रहा था, श्रीलंका जो 112वें स्थान पर रहा था और नेपाल जो ये आपका अठहत्तरवें स्थान पर रहा था। तो इस अकॉर्डिंग नेपाल जो है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर भारत की स्थिति देख ले तो देखिए हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में भारत का जो स्थान है ना ये आपका 126वां स्थान रहा था। वहीं 2022 में भारत जो है हैप्पीनेस इंडेक्स में ये जो आपका 136वें स्थान पे रहा था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में पहले स्थान पे कौन सा देश रहा था अगर ये पूछ लिया जाए तो देखिए फिनलैंड जो है ना ये आपका पहले स्थान पे रहा था और दूसरे स्थान पे जो है ये आपका डेनमार्क रहा था और तीसरे स्थान पे जो आपका स्विट्जरलैंड देश रहा था। तो ये क्रम भी जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि दीवाने आम ये जो है कहाँ पर स्थित है। तो देखिए दीवाने आम की बात कर ले तो ये जो आपका सार्वजनिक दर्शकों का हॉल था यानी हॉल ऑफ पब्लिक ऑडियंस था। और दीवाने खास की बात कर ले तो ये जो आपका दीवाने खास था ना ये निजी दर्शकों का हॉल था यानी हॉल ऑफ प्राइवेट ऑडियंस था। और इस हॉल को जो है यानी आपका दीवाने आम को जो है ये आपका शाहजहां के द्वारा आगरे किले में जो इसे बनवाया गया था। तो ये जो है कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका आगरे किले में स्थित है। तो आगरा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन जो है आपका डाल्टन एटॉमिक थ्योरी से जो है कथन बेस्ड जो है वो आपका प्रश्न पूछा गया था। तो देखिए डाल्टन थ्योरी की बात कर ले तो इसे जो आपका परमाणु सिद्धांत भी जो है वो कहा जाता है। और ये जो आपका अंग्रेजी रसायनज्ञ जॉन डाल्टन के द्वारा जो है ये आपका थ्योरी जो है वो दिया गया था यानी सिद्धांत जो है वो दिया गया था। और जॉन डाल्टन ने जो है वर्ष 1808 में जो है पहली बार जो है इस सिद्धांत का जो प्रस्ताव है वो भी रखा था। और देखिए डाल्टन ने अपने सिद्धांत को जो है द्रव्यमान के संरक्षण के नियम और स्थिर संरचना के नियम पर जो वो आधारित किया था। और डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के मुताबिक जो है सभी पदार्थ जो होते थे ना ये परमाणुओं से जो वो बने होते थे और एक ही तत्व के परमाणु आकार और द्रव्यमान में समान होते थे, लेकिन अलग-अलग तत्वों के परमाणुओं से जो है ये आपके अलग होते थे और परमाणु को न तो बताया जा सकता था और न ही नष्ट किया जा सकता था। तो ये जो आपके डाल्टन के जो वो परमाणु सिद्धांत थे, तो इनमें से जो भी ऑप्शन में आपका दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन जो आपका ग्लाइसिन से भी आया था, तो देखिए ग्लाइसिन के बारे में आपका शायद कथन बेस्ड प्रश्न आया था। तो देखिए ग्लाइसिन की बात कर ले तो ये जो आपका एक अमीनो एसिड होता है जो कि कई खाद्य पदार्थों में जो वो पाया जाता है, और वो कौन-कौन से खाद्य पदार्थ हैं, तो जैसे कि एनिमल प्रोटीन्स में जो है आपका ग्लाइसिन जो वो पाया जाता है। इसके अलावा बोन ब्रोथ में भी जो है वो पाया जाता है, प्लांट प्रोटीन्स में भी जो आपका पाया जाता है, और वाटर क्रेस में भी आपका पाया जाता है, और जिलेटिन में भी जो है ये आपका पाया जाता है। तो ऑप्शन में जो आपका प्रोटीन दिया गया था तो प्रोटीन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट अगर हम लोग इंग्लिश की बात कर ले तो इंग्लिश में जो है आपका like a dying duck in a thunder storm का जो है ये आपका इडियम जो वो पूछा गया था। तो देखिए like a dying duck in a thunder storm, इसका जो मतलब होता है ना वो आपका लुक सैड या फिर होपलेस या फिर डिजेक्टेड होता है। तो इन तीनों में से जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक आपका फिल इन द ब्लैंक्स आपका दिया गया था, doves fill in the blanks fly in the sky, option में आपका सोर, शावर, इसके अलावा सोर दिया गया था और सोर इस प्रकार से आपका जो वो दिया गया था। तो यहाँ पे जो आपका डोप्स होगा ना वो आपका क्या होगा तो सोर होगा, एस ओ ए आर वाला होगा, क्योंकि इसका मतलब जो होता है ना ये आपका फ्लाई हाई होता है, तो एस ओ ए आर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। दो आपका स्पेलिंग एरर से आया था, एक तो आपका जो है मैकेनिकल का जो है स्पेलिंग एरर आया था। तो देखिए मैकेनिकल जो है आपका M E C H A N I C A L इस प्रकार से आपका लिखा जाता है। तो ये वाला ऑप्शन जिन्होंने भी चूज़ किया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन जो आपका ब्यूटीफुल का जो है वो करेक्ट स्पेलिंग आया था, तो देखिए ब्यूटीफुल का जो आपका करेक्ट स्पेलिंग होता है ना ये आपका B A U T I F U L होता है। तो इस प्रकार से जिन्होंने भी ऑप्शन चूज़ किया होगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर हम लोग सिनोनिम की बात कर ले तो आइडल का जो आपसे सिनोनिम जो वो पूछा गया था। तो देखिए आइडल का जो मतलब होता है ना ये आपका निठल्ला या फिर निष्क्रिय या फिर बेकार होता है। और इसके अगर सिनोनिम की बात कर ले तो देखिए लेजी, इसके अलावा इंडोलेंट, स्लोथफुल, वर्क साई, इसके अलावा शिफ्टलेस, लॉफिंग, इनएक्टिव और इनर्ट होता है। तो इसमें से जो भी आपका आइडल का सिनोनिम दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर बात कर ले तो सिग्निफिकेंट का जो है एंटोनिम जो वो पूछा गया था। तो देखिए सिग्निफिकेंट का जो मतलब होता है ना ये आपका महत्वपूर्ण होता है। और इसके अगर एंटोनिम की बात कर ले तो देखिए इंडि, इंडिकेटिव, इसके अलावा रिफ्लेक्टिव, टेलटेले, इसके अलावा करेक्टरिस्टिक्स, सिग्निफाइंग, इसके अलावा डिनोटेटिव, इसके अलावा सिम्बॉलिक, इसके अलावा डिनोटिंग और सिम्टोमेटिक, रेफरिंग, एल्यूजिव, एक्सप्रेसिव और डिमॉन्स्ट्रेटिव, ये सभी जो होते हैं ना ये आपके सिग्निफिकेंट के जो है एंटोनिम होते हैं। तो इनमें से आपका जो भी ऑप्शन में दिया गया होगा वो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.